गुड इवनिंग स्टूडेंट्स इस वीडियो में बेटा हम आपकी जो unit-10 है मनी प्रॉफिट एंड लॉस, ठीक है, क्लास में भी डिस्कस किया है ना, बताया था मैंने आपको रुपीज़ और नोट, रुपीज़ के बारे में और कॉइन्स के बारे में, ठीक है। तो इसकी जो worksheet-1 है ये हम डिस्कस करेंगे। जैसे इसका फिलिंग द ब्लैंक्स पहला क्वेश्चन है, हमने रुपीज़ को किस में चेंज करना है, पैसे में, ठीक है। और मैंने आपको बोला था कि 1 रुपी में कितने पैसे होते हैं, 100 पैसे, बताया था ना। 50 का कोइन, 50 का कोइन उसको ऐड करेंगे तो 100 पैसे, बताया था ना क्लास में। तो सोल्यूशन कैसे निकलेगा, 48 को जब, मतलब रुपीज़ को जब हम पैसे में चेंज करेंगे तो 48 मल्टीप्लाई 100 कितना हो जाएगा, 4800 पैसे, ठीक है, 4800 पैसे, इस तरह से। इसी तरह से आपका बी पार्ट रहेगा 227, इसको आपने रुपीज़ को पैसे में चेंज करना है, इसको 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। सी पार्ट में क्या है, सेवेंटी थ्री पॉइंट ट्वेंटी फाइव पैसे। इसमें एक चीज़ मैंने आपको बताई थी कि आगे वाले जो होते हैं वो आपके रुपीज़ होते हैं, पॉइंट के बाद वाले क्या होते हैं, आपके पैसे होते हैं, ठीक है। तो पहले जो ये रुपीज़ हैं ये तो पैसे ही है ना, इन रुपीज़ को हम पैसों में चेंज कर लेते हैं। तो seventy three point twenty five है, तो सेवेंटी थ्री मल्टीप्लाई हंड्रेड कितना जाएगा, तिहत्तर तो पैसे, मतलब सेवन थाउजेंड थ्री हंड्रेड पैसे। इसमें जो ये 25 पैसे हैं इसको हम ऐड कर देंगे। जब हम इसको ऐड करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 7325, ठीक है, इस तरह से। डी पार्ट 1825 पैसे, इसको हमने क्या करना है, मतलब पैसे को हमने रुपी में चेंज करना है, ठीक है। मैंने आपको क्लास में भी बताया था, जब हम रुपी से पैसे में चेंज करते हैं तब हम मल्टीप्लाई 100 करते हैं, ठीक है। और अब हम पैसे से रुपी में चेंज, चेंज करेंगे तो अपॉन 100 कर देंगे। तो 1825 अपॉन 100 हम करेंगे, हम इसको डिवाइड करेंगे, अ, मतलब डिवाइड करेंगे 100 से, तो जैसे सौ, अ, हंड्रेड वन ज़ा हंड्रेड, ठीक है, फिर हंड्रेड एट ज़ा एट हंड्रेड, फिर उसके बाद पॉइंट लगा देंगे क्योंकि हमने रुपीज़ के साथ साथ पैसे भी निकालने हैं। फिर इधर जीरो लगा के इसको नीचे उतारेंगे तो हंड्रेड टू ज़ा टू हंड्रेड, और फिर एक जीरो लगाकर नीचे उतारेंगे तो हंड्रेड फाइव ज़ा फाइव हंड्रेड। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, 18.25, यानी 18 आपके रुपीज़ हो जाएंगे, 25 आपके पैसे हो जाएंगे। इसी तरह से आपका ई पार्ट रहेगा, पैसे से रुपी में चेंज करना है तो गिवन स्टेटमेंट को हम 100 से डिवाइड करेंगे तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, 95.05, मतलब 95.5। तो 95 आपके रुपीज़ हो जाएंगे, 5 आपके पैसे हो जाएंगे, जैसा कि आपको क्लास में बताया गया है, ठीक है, 95.05 इस तरह से। अब इसका सेकंड क्वेश्चन क्या है, एट द फॉलोइंग, तो रुपीज़ दे रखे हैं 475.55 एंड रुपीज़ 316.85। तो रुपीज़ एक जगह, पॉइंट के बाद वाले पैसे एक जगह, रुपीज़ को रुपीज़ की जगह पे लिख देंगे, पैसे को पैसे की जगह पर लिख देंगे, रुपीज़ को रुपीज़ की जगह पर लिख देंगे, पैसे को पैसे की जगह पर प्लस कर देंगे, आपका आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पर 792.40, ठीक है। इसी तरह से आपका बी, सी और डी पार्ट रहेगा, ठीक है। पिक्स मैंने आपको भेजी थी, उसमें आप एक बार देख सकती हैं।
मैं थोड़ा सा पोज भी कर देती हूँ ताकि आप स्क्रीनशॉट ले सकें, ठीक है। टू डिजिट है तो टू डिजिट को प्लस करना है, सी ओ डी में थ्री डिजिट है तो थ्री डिजिट को प्लस करना है, लेकिन आपने स्टेटमेंट ध्यान से लिखनी है, ठीक है। जैसे मैंने आपको बोला था वंस, टेंस, हंड्रेड, वंस की जगह पे वंस, टेंस की जगह पे टेंस, हंड्रेड की जगह पे हंड्रेड, ठीक है। उसके बाद आपका है सब्ट्रैक्ट, तो rupees eighty nine point fifty from ninety eight point thirty five आई है। रुपीज़ की जगह पे रुपीज़, पैसे की जगह पे पैसे। इस स्टेटमेंट को किसमें से घटाना है हमने, ninety eight point thirty five में से। तो वैसे भी नाइन्टी एट बड़ा है कि एटी नाइन बड़ा है, नाइन्टी एट बड़ा है ना, तो ये वाली स्टेटमेंट आपके ऊपर रहेगी, ये वाली नीचे। जैसे माइनस करते हैं वैसे आप माइनस करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। आपका फोर्थ क्वेश्चन देखो, ये वाले क्वेश्चन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में समझाती हूँ, ठीक है। ये इतने इस वीडियो में आपके थ्री तक ही होंगे, आगे क्वेश्चन स्टेटमेंट वाले हैं, ये आपको नेक्स्ट वीडियो में समझाती हूँ, ठीक है। Thank you.